नमस्कार दोस्तों, GRY 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म, तो जुड़ जाइए सेशन से। तो Efficiency क्लास टेस्ट 18 नंबर, तो आज आपके सामने 12 क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट और कंटिन्यू सीरीज के साथ। तो आज का क्वेश्चन अपना सेक्शन 1 का फर्स्ट क्वेश्चन के चौथे पैराग्राफ में वर्ड्स ओनली अंडरलाइन का प्रयोग करना है। देखिए दोस्तों, आराम से क्वेश्चन को करना है, मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहिए। तो ये जो क्वेश्चन है अलग-अलग लैंग्वेज में टाइम के अकॉर्डिंग कैसे जल्दी कर सकते हैं, तो उसके लिए प्रैक्टिस ज़रूर करें। तो देखिए, तो यहाँ पे क्या दे रखा है, चौथे पैराग्राफ में वर्ड्स ओनली अंडरलाइन का प्रयोग करना है। तो चौथा पैराग्राफ लेना है, पहला, दूसरा, तीसरा और ये चौथा। सेलेक्ट करके इजी वे में आपको फॉन्ट वाले ग्रुप में जाना है और यहाँ से अंडरलाइन स्टाइल के अंदर वर्ड्स ओनली लेना है और ओके कर देना है और बार क्लिक। ये जो क्वेश्चन था बहुत ही इजी और आपका जो स्टेप है वो सही फॉलो होना चाहिए, ढूंढना नहीं है कौन सा ऑप्शन कहाँ पे आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले पैराग्राफ की दूसरी लाइन को डबल स्ट्राइक थ्रू करें। पहले पैराग्राफ की दूसरी लाइन, तो देखिए पहला पैराग्राफ ये, दूसरी लाइन ये, सेलेक्ट किया, फिर फॉन्ट वाले ग्रुप में गए और स्ट्राइक थ्रू कौन सा था, डबल स्ट्राइक थ्रू पे क्लिक किया और ओके कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छठे पैराग्राफ को आउटलाइन इफेक्ट में बदलिए। छठे पैराग्राफ, तो देखो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा। अब इस छठे पैराग्राफ को क्या करना है, आउटलाइन इफेक्ट। वैसे आपको इफेक्ट आपको याद रखना है, टोटल 8 इफेक्ट है। तो फॉन्ट वाले ग्रुप के अंदर मिलेगा 8 जो इफेक्ट है कौन कौन से हैं, strike through, double strike through. तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है स्ट्राइक थ्रू के बारे में जब भी क्वेश्चन पूछे तो बाहर से करना है, डबल स्ट्राइक थ्रू का ध्यान रखना है, अंदर मिलेगा। सब स्क्रिप्ट सुपर स्क्रिप्ट बाहर मिलेगा और फिर वापस शैडो आउटलाइन इसका आंसर है अपना। फिर यहाँ पे shadow, emboss, engrave, small cap, all cap, याद रखना है ये सारे ऑप्शन। ओके, सेक्शन 2 का फोर्थ नंबर क्वेश्चन, अंतिम पैराग्राफ के अंत में लिखे गए नाम के आगे बुलेट्स इंसर्ट करना है। देखिए बुलेट्स आपको बोला है, लेकिन जो बुलेट्स इंसर्ट करने हैं वो आपको ध्यान रखना है। जब कुछ नहीं कहा जाता तो बाय डिफॉल्ट बुलेट्स लगाना है। तो अंतिम पैराग्राफ के अंत में लिखे गए, तो अंतिम पैराग्राफ के अंत में ये चार नाम लिखे गए, उसको सेलेक्ट करना है। बुलेट्स लाइब्रेरी में जाना है और यहाँ फर्स्ट प्रेफरेंस ये डिस्क है, ये सर्कल और स्क्वायर, तो आपको फर्स्ट प्रेफरेंस डिस्क की देनी है और क्लिक कर देना है और ये बुलेट्स इंसर्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपरोक्त दूसरे पैराग्राफ को एलाइन दाईं ओर में परिवर्तित करना है। देखिए आपको दाईं ओर अलाइन करना है दूसरे पैराग्राफ को, तो दूसरा पैराग्राफ सेलेक्ट, आपको यहाँ पे अलाइनमेंट कितने मिलेंगे, 4। याद रखना है 4 अलाइनमेंट होता है, एक लेफ्ट होता है, एक सेंटर होता है, एक राइट होता है और एक जस्टिफाई। इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें जस्टिफाई के बारे में, यदि आपको बोले लेफ्ट एंड राइट मतलब बोथ साइड से इक्वल करने के लिए किसका यूज किया जाएगा, जस्टिफाई का। तो यहाँ पे अभी अपना आंसर क्या है, राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौथे पैराग्राफ की लाइन स्पेसिंग 2.5 में सेट करें। तो देखिए चौथा पैराग्राफ ये लाइन स्पेसिंग 2.5, तो लाइन स्पेसिंग में गई 2.5 लिया और बाहर क्लिक कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपरोक्त तीसरे पैराग्राफ के चारों ओर बॉर्डर लगाना है। तो उपरोक्त तीसरा पैराग्राफ, तो ये पहला, दूसरा और ये तीसरा। इस तीसरे पैराग्राफ को सेलेक्ट बॉर्डर वाला ऑप्शन में, तो यहाँ पे पेज बॉर्डर नहीं है, ध्यान रखना पैराग्राफ बॉर्डर है। पैराग्राफ बॉर्डर के लिए आप पैराग्राफ ग्रुप से ही क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे कौन सा ऑल बॉर्डर लगाया और बार क्लिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरे पैराग्राफ की तीसरी लाइन को हाईलाइट लाल रंग में सेट करना है। देखिए दूसरे पैराग्राफ की तीसरी लाइन, दूसरा पैराग्राफ तीसरी लाइन विधायक हाईलाइट करना है रेड कलर से, बार क्लिक। पांचवें पैराग्राफ के दूसरे शब्द को गहरा और पांचवें शब्द को डैश अंडरलाइन में सेट करना है। देखिए पांचवें पैराग्राफ के दूसरा शब्द, तो देखिए पांचवा पैराग्राफ पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांचवें पैराग्राफ का दूसरा शब्द स्वीकृत, इसको क्या करना है गहरा। और फिर यहाँ नेक्स्ट क्या पूछा है, पांचवें शब्द को डैश अंडरलाइन, पांचवा शब्द कौन सा हो गया बेज, इसको क्या करना है अंडरलाइन के अंदर जाना है। अंडरलाइन में यहाँ पे ये ध्यान रखना है सिंगल है, ये डबल है और ये थिक है, ये डॉट है और ये डैश अंडरलाइन यहाँ पे लगानी है और बार क्लिक। दसवां क्वेश्चन देखिए, पहले पैराग्राफ की तीसरी लाइन की फॉर्मेटिंग को रिमूव करें। ध्यान से देखना, पहले पैराग्राफ की तीसरी लाइन, पहला पैराग्राफ तीसरी लाइन फॉर्मेटिंग रिमूव करने के लिए यहाँ पे क्लियर फॉर्मेटिंग का ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये फॉर्मेटिंग रिमूव हो गई और बाहर क्लिक कर देना है। छठे पैराग्राफ के दूसरे शब्द को 120% में स्केल स्पेसिंग प्रदान करनी है। तो देखिए छठे पैराग्राफ का दूसरा शब्द, तो ये पहला था, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठा। छठा पैराग्राफ का कौन सा बोला इसने, दूसरा शब्द। अब छठे पैराग्राफ का दूसरा शब्द हो गया उच्च। फॉन्ट वाले ग्रुप के अंदर एडवांस में फीचर्स मिलेगा स्केल, और स्केल में कितना करना है 120, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा लिस्ट में, यदि नहीं हो तो 120 लिखना है और ओके कर देना है और बाहर क्लिक। उपरोक्त पेज पर राजस्थान सरकार 2023 हेडर इंसर्ट करना है और उसे बोल्ड करना है। तो हेडर में क्या लिखना है, इंसर्ट में जाना है, एडिट हेडर का प्रयोग करना है आपको। यहाँ पे एडिट हेडर में गए, फिर होम के अंदर जाके यहाँ से लैंग्वेज लेनी है, कृतिदेव फॉन्ट ली और कृतिदेव फॉन्ट में यहाँ पे राजस्थान सरकार 2023 लिखना है और इसको सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, बोल्ड करना है और डबल क्लिक करते ही हेडर बंद हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे ट्वेल्व क्वेश्चन। तो लगातार प्रैक्टिस के लिए जुड़े रहिए GRY 2 India YouTube channel पर। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जल्दी। Thank you.